नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने youtube चैनल पे। मैं विकास कुमार। दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम सीखेंगे यदि आपके पास कोई iPad या iPhone या कोई भी iOS device है और एक लाइव स्ट्रीम करना चाहते हैं आप अपने PC या लैपटॉप के थ्रू, तो आप किस तरह से करें। गाइज इस टॉपिक पे मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया था, लेकिन जो मैं हमने पहले वीडियो बनाया था उसमें हमने यूज़ किया था OBS Studio और ए पावर मिरर ऐप software हमने यूज़ किया था स्क्रीन को कास्ट करने के लिए। यानी कि आपके पास iPhone है या iPad है, उसकी स्क्रीन को कास्ट करना पड़ेगा PC पे, उसके बाद ही आप लाइव स्ट्रीम कर पाओगे। सो गाइस, लेकिन उस सॉफ्टवेयर में काफ़ी खामियां थी, ठीक है। तो उसके बाद मेरे को एक सॉफ्टवेयर और मिला, उसके बारे में आज की हमारी इस वीडियो में हम बात करेंगे। गाइस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा। आज की हमारी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से iPhone और iPad से लाइव स्ट्रीम कर पाएंगे एक परफेक्ट प्रोफेशनल तरीके से, बगैर किसी डिले के ten eighty P sixty F P S पे, ठीक है। So guys okay, video start करने से पहले सबसे पहले वीडियो को लाइक करते हैं। ओके गाइज लेट्स कंटिन्यू और चलते हैं हम अपने PC स्क्रीन पे। ओके गाइज, तो यहाँ पे हम अपने PC की स्क्रीन पे आ गए हैं। तो यहाँ पे आपको किन किन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी लाइव स्ट्रीम करने के लिए। सबसे पहले तो आपके पास एक अच्छी क्वालिटी की जो है डाटा केबल होनी चाहिए गाइज। दूसरा आपके पास एक डिवाइस होना चाहिए, iPhone या iPad कोई भी, ठीक है। तो नेक्स्ट आपके पास जो है लाइव स्ट्रीम, यदि आप OBS Studio के थ्रू करना चाहते हैं तो आपको उसको Download कर लेना है, या फिर स्ट्रीम लैब्स के थ्रू करते हैं तो स्ट्रीम लैब्स को, दोनों की सेटिंग सेम रहेंगी। तो मैं आज OBS Studio पे आपको बताने वाला हूँ गाइस, ठीक है, क्योंकि OBS Studio कॉमनली सभी यूज़ करते हैं, क्योंकि लो एंड PC भी चल जाता है OBS Studio। तो एक सॉफ्टवेयर और है जिससे हम स्क्रीन कास्ट करेंगे iPhone या iPad की, उस सॉफ्टवेयर का नाम है थ्री यू टूल्स, वो भी आपको Download कर लेना। मैंने पहले से कर रखा है, फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार के लिए। बाकी सभी सॉफ्टवेयर के जो है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो आपको गूगल पे सिंपली सर्च करना है यहाँ पे थ्री यू टूल्स, ठीक है। जैसे ही आप ये सर्च करोगे तो सबसे पहले आएगा three W W dot three U dot com के नाम से वेबसाइट है। इस पर आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ से आप आसानी से इसको Download कर पाओगे। तो इस सॉफ्टवेयर को आपको Download करके install कर लेना गाइस, ठीक है। सबसे पहला काम आपको ये करना है। ओके गाइस, उसके बाद आपको ये थ्री यू टूल्स है जो इस सॉफ्टवेयर को आपको ओपन कर लेना है। अभी फ़िलहाल आपको अपनी iPad या iPhone इससे कनेक्ट नहीं करना है गाइस, ठीक है। यदि आप इससे कनेक्ट करोगे तो यहाँ पे ये आपके iPhone iPad की जो है डिटेल्स दिखा देगा, ठीक है, मेमोरी वगैरह। ये iPhone या iPad को चेक करने के लिए यूज़ होता सॉफ्टवेयर, कहीं रिपेयर तो नहीं है, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे जाना आपको टूल बॉक्स के अंदर। टूल बॉक्स के अंदर यहाँ पे आपको एक थ्री यू एयर प्लेयर के नाम से एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। आपका Download नहीं होगा, जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे ये Download हो जाएगा, ठीक है। इसको आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। इसको मैं यहाँ पे मिनिमाइज कर देता हूँ। तो ये कुछ इस तरह से सॉफ्टवेयर यहाँ पे ओपन होगा। और यदि आप इंटरनेट यूज़ कर रहे होंगे उस टाइम पे तो ये अपडेट मांगेगा। और ये एक मेजर पॉइंट आपको याद रखना गाइस, यदि ये अपडेट मांगे ना तो इसको अपडेट करना नहीं है, इसको स्किप कर देना, इसको कभी भी अपडेट मत करना। आपने यदि एक बार इसको अपडेट किया ना, देखिए अभी यहाँ पे मांग लिया ना, देखें इसने अपडेट मांग लिया और ये कुछ चाइनीज़ में कुछ लिखा हुआ है क्योंकि ये चाइना का सॉफ्टवेयर है। यदि आपने इसको अपडेट कर लिया तो ये कंप्लीट चाइनीज़ में हो जाएगा सॉफ्टवेयर, फिर आप यूज़ नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पे लेटर पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा स्टेप है, आपके पास जो iOS device है, ठीक है, उसको आपको कनेक्ट कर लेना अपने PC से। जब आप फर्स्ट टाइम कनेक्ट करोगे PC से, आपसे ये मांगेगा आपका मतलब iPhone या iPad, उसके ऊपर ट्रस्ट का पॉपअप आ गया तो आपको ट्रस्ट पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद ये देखिए the screen device is ready, want to start mirroring, यहाँ पे येस पे आपको क्लिक कर देना है कनेक्ट करने के बाद, ठीक है। आपको यहाँ पे येस पे क्लिक कर देना है। और यदि पासकोड मांगे तो आपको अपना पासकोड दे देना है स्क्रीन का। तो ये देखिए यहाँ पे मेरी स्क्रीन गाइस कास्ट हो चुकी है, आप देख सकते हैं। तो ये हमारा पहला काम है यदि आपको लाइव स्ट्रीम करनी है तो। अब मैं आपको दिखाता हूँ जो हमारा सेकंड इशू होता है कि हमारा गेम का ऑडियो हम कहाँ से सुनेंगे, PC से सुने या इससे सुनेंगे। देखिए गाइस, यदि आपने स्क्रीन कास्ट कर लिया एक बार तो आपको गेम का ऑडियो जो है PC के हेडफोन से ही सुनना पड़ेगा, क्योंकि जब हम स्क्रीन कास्ट करते हैं तो हमारा ऑडियो भी साथ में PC के अंदर चला जाता है। तो आपको गेम का ऑडियो यानी कि आउटपुट ऑडियो आपको PC से ही सुनना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे आप रेजुलेशन देख सकते हैं, यहाँ पे मैं गेम ओपन कर लेता हूँ गाइज, ठीक है। मैं इसको फुल स्क्रीन पे कर देता हूँ एक बार के लिए। तो यहाँ पे ऊपर देखिए गाइज, यहाँ पे रेजुलेशन बाईस सौ छियासठ बाई चौदह सौ अट्ठासी यानी कि टू के टू के रेजुलेशन पे हमारी स्क्रीन कास्ट हुई है। ये तो आपका जो डिस्प्ले का ओरिजिनल जो रेजुलेशन होगा आपका iPhone हो या iPad, उसी रेजुलेशन पे ये सॉफ्टवेयर कास्ट करता है। इस सॉफ्टवेयर की सबसे अच्छी खास बात यही है गाइज, ठीक है। और अभी आप यहाँ पे देखेंगे ऊपर, यहाँ पे आप ध्यान से देखिए 54 56 यहाँ पे हमें प्रॉपर एफपीएस मिल रहा है, ठीक है, यानी कि 55 के करीब। और जब आप गेम प्ले करेंगे तो आपको प्रॉपर 60 एफपीएस यहाँ पे देखने को मिलेगा गाइज। तो इस सॉफ्टवेयर का सबसे जो बेनिफिट मेरे को ये लगा। और आप ऑडियो भी सुन सकते हैं, ये देखिए ऑडियो iPad में नहीं आ रहा, ऑडियो PC में चला गया है। यदि हमें गेम का ऑडियो सुनना होगा ना तो हम PC के हेडफोन के थ्रू सुनेंगे या फिर PC के स्पीकर के थ्रू। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन है कि हमारी वॉइस हमारे टीममेट कैसे सुनेंगे। हमारी वॉइस जो हमारे टीममेट सुनेंगे, जो इसका इनबिल्ट माइक्रोफोन है, यानी कि जो बाहर का माइक्रोफोन होता है, इसका ईयरफोन का माइक्रोफोन नहीं, iPad के अंदर जो माइक्रोफोन है उसी से हमारी ऑडियो हमारे टीममेट सुन पाएंगे और हम हमारे टीममेट्स की जो वॉइस या ऑडियो हो गए वो हम जो है PC के हेडफोन के थ्रू सुन पाएंगे। ओके गाइस, तो ये डाउट था मेरे पास, काफ़ी कमेंट्स आई थी कि हम ऑडियो गेम का ऑडियो कहाँ से सुनेंगे, ठीक है, और हमारा वॉइस टीममेट्स कैसे सुनेंगे। तो आपका ये डाउट क्लियर हो गया हुआ। ये तो हमारा फर्स्ट स्टेप था गाइज। तो यहाँ पे हमारा स्क्रीन यहाँ पे कास्ट हो चुका है, आप देख रहे हैं, ठीक है। फिलहाल के लिए मैं इसको यहाँ पे मिनिमाइज कर देता हूँ, इसको यहाँ पे ऐसे ही रहने देते हैं फिलहाल के लिए। तो अब हमारा सेकंड जो स्टेप है, हमें OBS Studio यहाँ पे ओपन कर लेना है, ठीक है, Download करके install कर लेना है यदि आप नहीं किया हुआ। तो मैं यहाँ पे OBS Studio को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं एक नई यहाँ पे प्रोफाइल यानी कि सीन ऐड कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे टेस्ट स्ट्रीम के नाम से, टेस्ट के नाम से ही कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये ब्लैंक आ गया बिल्कुल। अब यहाँ पे OBS Studio में आप किस तरह से ऐड करेंगे स्क्रीन, यानी कि iPad का स्क्रीन, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ऐड सोर्स पे क्लिक करना है नीचे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे विंडो कैप्चर का, ये देखिए नीचे ग्रुप है, इससे ऊपर ये विंडो कैप्चर का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे मैं नाम पहले से भी देखिए ऐड है, तो यहाँ पे आप iPad के नाम से या फिर iPhone के नाम से, यदि आपके पास iPhone iPhone यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ओके कर देता हूँ, यहाँ पे ऐड हो गया है, ये देखिए हमारी स्क्रीन यहाँ पे आ गई है, ठीक है, iPad के नाम से। iPad मैंने इसलिए दिया, मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार के लिए। ये देखिए यहाँ पे जो ये हमारा है ना, ये देखिए यहाँ पे iPad, यदि आपका iPhone होगा तो यहाँ पे iPhone दिखाएगा, ठीक है। तो ये हमारा जो है इसमें ऐड हो गया है। लेकिन अब इसको फुल स्क्रीन पे कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले क्या करना है, आपको फुल स्क्रीन पे कर लेना है ऐसे, ये देखिए फुल स्क्रीन पे हो गया। उसके बाद इसकी कुछ शॉर्टकट कीज़ हैं, यहाँ पे यदि आप अल्ट सेवन प्रेस करोगे कीबोर्ड से, आपका ये फुल डिस्प्ले हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैं अल्ट और टैब प्रेस करूँगा तो यहाँ पे हमारे OBS Studio में वापस से आ जाऊँगा। तो ये देखिए हमारा फुल स्क्रीन पे जो है हमारा यहाँ पे गेम आ चुका है, आप देख सकते हैं। तो ये देखिए गाइस यहाँ पे हमारा यहाँ पे, ठीक है, हमारी जो है स्क्रीन ऐड हो गई है OBS Studio में। अब ऑडियो देखते हैं इसकी, हमारे गेम की ऑडियो आ रही है या नहीं आ रही है। देखिए यहाँ पे जो ये डेस्कटॉप ऑडियो है ना, यही गेम ऑडियो है, ठीक है। यहाँ पे ये यदि मैं क्लिक करता हूँ, आप देखिए ध्यान से, डेस्कटॉप ऑडियो में यहाँ पे मूवमेंट हो रही है, आप देख सकते हैं। तो हमारा गेम का ऑडियो भी यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। और जो आपको अपना ऑडियो है वो कैसे भेजेंगे, वो इस माइक्रोफोन के थ्रू। यहाँ पे ये देखिए माइक ए यू एक्स ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज में जाएंगे और यहाँ से जैसे यहाँ पे माइक लगा हुआ है, यूएसबी कंडेंसर मैंने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। तो इस माइक के थ्रू मेरी ऑडियो जाएगी, ठीक है। और टीममेट्स की ऑडियो आपकी जो है गेम के थ्रू यहाँ पे सुनेगी, और आपके टीममेट जो आपकी ऑडियो है, आपका वॉइस है, वो जो है इसके माइक्रोफोन के थ्रू सुनेंगे, यानी iPad या iPhone के माइक्रोफोन के थ्रू जाएगी। तो ये हमारा सेटअप यहाँ पे कंप्लीट हो गया है, ठीक है। यदि यहाँ पे बाकी आप यहाँ फेस कैम वगैरह ऐड करना चाहते हैं उसी तरह से, तो यहाँ पे ऐड पे क्लिक करके यहाँ पे वीडियो कैप्चर डिवाइस पे क्लिक करेंगे तो आपका फेस कैम भी ऐड हो जाएगा। अभी मैं फिलहाल ऐड नहीं कर सकता क्योंकि हमारी रिकॉर्डिंग चली हुई है स्ट्रीम लैब्स में और एक ही फेस कैम है, दो फेस कैम होते तो मैं आपको ऐड करके दिया था। यहाँ तक तो हमारा सेटअप हो गया है, ठीक है। अब नेक्स्ट है कि हम लाइव स्ट्रीम कैसे करेंगे, ठीक है। तो लाइव स्ट्रीम के लिए सिंपली है, आप यहाँ पे सेटिंग्स में जाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे स्ट्रीम में आपको जाना पड़ेगा, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है youtube। यदि आप youtube पे कनेक्ट स्ट्रीम करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको कनेक्ट अकाउंट का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे रिकमेंडेड आया हुआ है, ठीक है। पहले क्या होता था, जो ओल्ड वर्जन होते थे OBS Studio के, उसमें हमें स्ट्रीम की डालनी होती थी। अब स्ट्रीम की डालने की आपको जरूरत नहीं है, अब अपग्रेड हो चुका है ये काफ़ी हद तक OBS Studio। तो यहाँ पे आपको कनेक्ट अकाउंट पे क्लिक करना है सिंपली, तो डायरेक्ट आपको ये गूगल के पेज पे लेके जाएगा। आपको जिस अपने चैनल पे लाइव स्ट्रीम करनी है उसको यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे ये मेरा स्पेयर एक चैनल है जिसमें मैं टेस्ट करता हूँ स्ट्रीम वगैरह, तो उसको मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है।
तो आप जैसे ही सेलेक्ट करोगे यहाँ पे अलाउ या कंटिन्यू पे क्लिक कर देना। और बीच में यदि आपका चैनल भी दिखा देता कई बार जो चैनल नेम होता है हमारा, तो यदि आपका एक ही चैनल होगा ना उस जीमेल आईडी पे तो वो आपको नहीं दिखा, तो यहाँ पे कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है सिंपली। तो ये देखिए authorise complete successfully, you can now close this page, हम इसको क्लोज कर देते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए यहाँ पे आपका चैनल का नाम आ जाएगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे Vicky Streamer, ये मेरा एक स्पेयर चैनल है, तो यहाँ पे नाम आ चुका है। तो यहाँ पे आपका जो है youtube अकाउंट जो चैनल का यहाँ पे लिंक हो चुका है गाइस, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आउटपुट में जाके यहाँ पे आप अपनी सेटिंग कर सकते हैं, ठीक है। यदि आप रीस्केल आउटपुट करना चाहते हैं तो यहाँ यदि मान लीजिए आपका जो रेजोल्यूशन टेन एटी पी है तो यहाँ से आप सेवन ट्वेंटी भी करना चाहते हैं तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ से एज इट इज़ रहने देता हूँ। ये जो नेक्स्ट ऑप्शन है ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे यदि आप टेन एटी पी पे स्ट्रीम करते हैं और आप एक अच्छी क्वालिटी की स्ट्रीम करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे नाइन थाउजेंड, ठीक है, नाइन थाउजेंड कम से कम नाइन थाउजेंड रखना है। यदि आपको टेन एटी पी पे स्ट्रीम करनी है कम से कम नाइन थाउजेंड और ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेल्व थाउजेंड के बी पी एस आपको यहाँ पे रखना है अपने इंटरनेट की स्पीड के हिसाब से। और यदि आप सेवन ट्वेंटी पी पे स्ट्रीम करना चाहते हैं सिक्सटी एफ पी एस पे, तो आपको यहाँ पे सिक्स थाउजेंड कम से कम रखना होगा बेस्ट क्वालिटी के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे नाइन थाउजेंड कर देते हैं, उसके बाद यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं, ठीक है। जैसे आप अप्लाई करोगे यहाँ पे चैट का ऑप्शन आ गया है, ठीक है। जैसे आप लाइव स्ट्रीम स्टार्ट करोगे आप यहीं पे OBS Studio में ही अपनी चैट रीड कर पाओगे, उसके लिए आपको अलग से कोई पेज ओपन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब यहाँ पे हमें ब्रॉडकास्ट सेलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको मैनेज ब्रॉडकास्ट के ऊपर क्लिक करना है। यदि आप यहाँ से भी क्रिएट कर सकते हैं डायरेक्ट, यदि आपको यहाँ से क्रिएट करना चाहिए, यहाँ title, description, public category select कर सकते हैं, यहाँ पे थंबनेल लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे भी जो है आप जो है अपना जो है ब्रॉडकास्ट क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने वहाँ पे क्रिएट किया था, तो इसको यहाँ से हम सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे हमारा देखिए ब्रॉडकास्ट सेलेक्ट करते ही हमारी चैट यहाँ से ब्लैक हो जाएगी, ठीक है। हमारी चैट यहाँ पे एक्टिवेटेड हो जाएगी। मैं इस साइड रख लेता हूँ ताकि आप देख पाएँ अच्छे चैट को। अभी आप यहाँ से स्ट्रीम स्टार्ट कर सकते हैं, यानी कि हम यहाँ पे रेडी है, हमारा स्ट्रीम का कंप्लीट सेटअप हो चुका है। मैं यहाँ पे स्ट्रीम स्टार्ट करके आपको दिखा भी देता हूँ गाइस, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले यदि आपने ये स्टार्टिंग स्क्रीन होती है हमारी, जैसे ये स्टार्टिंग स्क्रीन है, ये जब हम लाइव आते हैं वो स्क्रीन है, ठीक है। ये यदि स्ट्रीम रिज्यूम करनी हो, यदि इतने डिटेलिंग में आपको जानना है तो उसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा। फिलहाल ये मान लीजिए यहाँ से मैंने स्टार्टिंग लगा दी, यहाँ पे स्टार्टिंग स्क्रीन, उसके बाद यहाँ पे मैं स्टार्ट पे क्लिक करूँगा तो हमारी स्ट्रीम यहाँ से अभी स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पे आप देख सकते होंगे ग्रीन आ गया है, और यहाँ पे जो हमने बिट रेट दिया था नाइन थाउजेंड का, आप देख रहे होंगे यहाँ पे नाइन थाउजेंड का ही बिट रेट चला हुआ है, ठीक है। उसके बाद अभी आपकी स्ट्रीम लाइव नहीं हुई है, यहाँ पे गो लाइव पे आप जैसे ही क्लिक करोगे आपकी स्ट्रीम जो है लाइव हो जाएगा। इसमें आपको दिखा भी देता हूँ हमारे लिए। यहाँ पे मैं सिंपली गो लाइव पे क्लिक करता हूँ, ये देखिए यहाँ पे हमारी स्ट्रीम लाइव स्टार्ट हो चुकी है। ये देखिए जी यहाँ पे हम लाइव आ चुके हैं, ठीक है। और आप देखते हैं क्वालिटी स्ट्रीम की, ये देखिए टू के रेजुलेशन पे सिक्सटी एफ पी एस पे हमारी स्ट्रीम है। ओके गाइस, तो इस तरह से आप जो है प्रोफेशनल तरीके से लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए अभी हमारा गेम का जो ऑडियो है ठीक है, हमारा गेम का ऑडियो PC के थ्रू स्ट्रीम पे जा रहा है, ठीक है, और हमारा ऑडियो इस माइक्रोफोन के थ्रू स्ट्रीमर यानी कि हमारी स्ट्रीम पे सुनाई देगा, और हमारे टीममेट को हमारा जो वॉइस सुनाई देगा वो iPad के या iPhone के माइक्रोफोन से सुनाई देगा, ठीक है, और हमें गेम का ऑडियो जो है PC के थ्रू सुनाई देगा। तो आशा करता हूँ कि आज की इस वीडियो में आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। तो इस तरह से आप लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं अपने iPhone और iPad से, ठीक है। फिलहाल के लिए मैं स्टॉप कर देता हूँ इसको। ओके गाइस, तो ये था आज का हमारा छोटा सा एक वीडियो जिसमें हमने सीखा कि आप अपने iPhone और iPad से किस तरह से लाइव स्ट्रीम कर पाएंगे OBS Studio के थ्रू, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। फिर भी यदि आपका कोई डाउट रह जाए तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.